नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसके अंदर में क्या दिया गया है, in parallelogram A B C D, एक ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम दी गई है। तो इसका हमें जो बी डी है वो डायगोनल भी दिया गया है। टू पॉइंट्स पी और क्यू जो हैं इस डायगोनल पे हैं, यानी कि एक ये पी पॉइंट और ये क्यू पॉइंट इस बी डी डायगोनल पर है, ये जो बी डी डायगोनल है इसके ऊपर। और यहाँ पर हमें दिया गया है डी पी जो है बी क्यू के बराबर है, यानी कि ये जो चीज़ है डी पी और ये जो है बी क्यू के बराबर है, इसके बराबर। तो हमें ये चीज़ें प्रूव करनी है। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। पहले इसको हम ए को सी से मिला देते हैं और यहाँ पर सेंटर ले लेते हैं कि ये ओ सेंटर है। अब हमें पता है हमारे पास जो ए बी सी डी है वो एक पैरेललोग्राम है, A B C D parallelogram है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं ये क्या है, एक पैरेललोग्राम। अब अगर ये पैरेललोग्राम है तो जो अपोजिट साइड है वो इसकी इक्वल होंगी और जो डायगोनल है इसके वो बाइसेक्ट करेंगे। बाइसेक्ट करने का क्या मतलब है डायगोनल का, कि जो ओ बी है और वो ओ डी है वो बराबर होंगे। तो ए बी सी डी अगर पैरेललोग्राम है तो ओ बी जो है ओ डी के बराबर होगा, ओ से बी तक सेंटर से और ओ से डी, यानी कि एक ही डायगोनल का जो सेंटर है अगर हम दोनों साइड देखें उसकी बराबर होंगी। पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी है ये। और यहाँ पर बी क्यू डी पी के बराबर हमें दिया गया है क्वेश्चन के अंदर, तो यहाँ पर लिख लें बी क्यू डी पी के बराबर दिया गया है। अगर इसको हम फर्स्ट मान लें, इसको सेकंड मान लें और फर्स्ट में से सेकंड को घटा दें, यानी कि O B minus B Q कर दें और यहाँ से O D minus D P हो जाएगा। लेफ्ट में से लेफ्ट को घटा दिया, राइट में से राइट को घटा दिया। ओ बी में से अब देखिए पूरे ओ बी में से ओ जो बी क्यू है उसको घटा दें तो क्या बचेगा, ओ क्यू बचता है। तो यहाँ पर O Q equal to O D में से पूरे ओ डी में से इस डी पी को घटा दें तो ओ पी बचता है, यानी कि ओ क्यू जो है ओ पी के बराबर आ जाता है। ओ क्यू ओ पी के बराबर आने का क्या मतलब है, जैसे कि बड़ी जो पैरेललोग्राम है ए बी सी डी के अंदर ओ बी जो है ओ डी के बराबर है। इस छोटी पैरेललोग्राम, इसका मतलब ये भी पैरेललोग्राम बनती है ए पी सी क्यू, जिसके अंदर ओ ए सॉरी जो ओ क्यू है ओ पी के बराबर कह लीजिए, ओ ए ओ सी के बराबर कह लीजिए, क्योंकि ये हमने प्रूव किया। तो ए पी सी क्यू जो है एक पैरेललोग्राम आ जाती है। ये पांचवा पार्ट यहाँ से सॉल्व हो जाता है बड़ी ही आसानी से। उसके अलावा ये छोटे छोटे पार्ट भी सॉल्व कर लेते हैं। अब अगर ये पैरेललोग्राम है तो ए पी जो है सी क्यू के बराबर होगा। अगर ए पी सी क्यू एक पैरेललोग्राम है तो ओ ए पी जो है सी क्यू के बिल्कुल अपोजिट साइड है और ये बराबर होगी, तो ये हो गई। ए क्यू जो है ए क्यू सी पी के अपोजिट साइड है तो ये भी बराबर होगी। तो ये तीनों पार्ट तो बड़ी आसानी से सॉल्व हो जाते हैं अगर हम इसको पैरेललोग्राम प्रूव कर देते हैं।
अब ले लेते हैं जो ट्रायंगल है, यानी कि ये फर्स्ट पार्ट ले लेते हैं। जो ट्रायंगल है हमें ए पी डी लेनी है और जो ट्रायंगल है सी क्यू बी लेनी है। तो इनको हमें कॉन्ग्रुएंस प्रूव करना है। तो इस ट्रायंगल के अंदर ए पी डी और सी क्यू बी के अंदर जो ए डी है वो हमारा सी बी के बराबर है। यहाँ पर देखिए ए डी जो है सी बी या बी सी के बराबर है क्योंकि पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड है। इसी तरह से ए पी जो है वो सी क्यू के बराबर है। अब यहाँ पर ए पी जो है सी क्यू के बराबर है। अब हम क्या कर रहे हैं, ट्रायंगल ले रहे हैं ए पी डी। ध्यान से देखिए जो ए पी और ये ये वाले ट्रायंगल और कौन सी ले रहे हैं सी क्यू बी। यहाँ से ये वाली साइड हमने बराबर निकाली। इसी तरह से जो हमें ए पी है ये वाली जो साइड है ये इसकी साइड के बराबर दे रखी है क्योंकि ये भी पैरेललोग्राम है तो इसकी भी अपोजिट साइड बराबर होंगी। और जो ये साइड थी बी क्यू और जो डी पी थी ये भी हमें गिवन थी, तो डी पी जो है बी क्यू के बराबर थी। यानी कि यहाँ साइड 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 क्राइटेरिया से ये भी साइड है, ये भी साइड और ये भी साइड बराबर है दोनों की, तो ये कॉन्ग्रुएंस प्रूव हो जाती हैं, तो ये भी पार्ट सॉल्व हो जाता है। उसके बाद ये ट्रायंगल लेते हैं ए क्यू बी और सी पी डी, इनको ले लेते हैं। यहाँ पर ए पी ए क्यू बी और कौन सी ट्रायंगल है, ट्रायंगल सी पी डी, ये वाले ट्रायंगल लेते हैं। तो ए क्यू बी, अब देखिए ए क्यू बी ये वाली ट्रायंगल है और सी पी डी ये वाली ट्रायंगल है। इनके अंदर देखिए अब जो ए बी है वो सी डी के बराबर है क्योंकि ए बी सी डी ये बड़ी पैरेललोग्राम है, ये जो साइड है इसके बराबर होगी। इसी तरह से जो ए क्यू है वो सी पी के बराबर होगी, यानी कि ये छोटी पैरेललोग्राम है तो ये भी दोनों बराबर होंगी। और बी क्यू इक्वल टू जो डी पी है वो तो हमें पता ही है, ये साइड इसके बराबर है, तो ये भी साइड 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 क्राइटेरिया से ये भी कॉन्ग्रुएंस प्रूव हो जाती है। तो इस तरह से देखिए हम सारे को सॉल्व कर सकते हैं, बस थोड़े से बेसिक क्लियर होने चाहिए, इसमें जो पैरेललोग्राम है उसकी प्रॉपर्टी हमें पता होनी चाहिए। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।